देखिए जब बीजेपी के लोग सत्ता का मलाई चाव रहे होते हैं तो उन लोग को बहुत अच्छा लगता है आज जब चाचा भतिजा एक हो गए हैं और बिहार के विकास में चार चांद लगा रहे हैं तो बीजेपी के लोगों को पेट में दर्द हो रहा है आदर्निय नितिश कुमार जी एवं हमारे बिहार के भविस युवा मुखमंत्री तिजस्वी आदर्द जी के नित्युत में लगातार बिहार आगे बर रहा है और बिहार के हर एक जिले में जाकर करके चाचा और भतिजा लोगों की समस्याओं का समधान कर रहे हैं तो भाजपा वाले के पेट में दर्द हो रहा है लगातार देख रहे हैं कि गड़ीव सोसित बंचित के बीच जाकर के मानिय मुखमंत्री जी और मानिय मुखमंत्री जी लोगों का जन कल्यान कर रहे हैं और इसी माध्यम से वहां के जो पंचायत लेवल पर जो सरके हैं जो भवन है सरकारी आंगनवारी केंद्र है जो स्वास्त विवस्ता है उसकी जानकारी ले रहे हैं और वहाँ पर जो जलनल का जो समस्या है उसको भी दूर करने का काम कर रहे हैं और जो अस्थानिय पताधिकारी है उसमें भी काफी सहयोग कर रहे हैं और लोगों का जो समस्या है जो भी आता है उसका समधान तोरित कारवाई करते हुए किया जाता है देखे बीजेपी के लोग को कोई काम तो रहा नहीं अभ उनों को फिजूल की बाते करना है बस जब 17 बर्सों से मानिय नितिसकुमार जी के सांथ मिलकर करके वो सरकार में सामिल थे मंतरी बनके सत्ता का मलाई चाब रहे थे तो बहुत अच्छे थे तब नितिश कुमार जी अच्छे थे आज खराब हो गए क्या लेकिन आपके विधायक सवाल खरा कर रहे हैं कौन विधायक कौन विधायक राज़त के विधायक है उनको भी मर्यादा मेरा करके ब्यान देना चाहिए वो खुद बीजेपी के एजेंट है